पाइन गंगा टाइगर रिजव फॉरस में जब हम जॉनी और इंदू टाइगर को धून रहे थे तब हमें जॉनी के कुछ पगमाग दिखे हमें ये गट फिलिंग थी कि आज रात को वो पक्का उधर आएगा हमने पूरी तयारी की फिर हम निकले जैसे हम निकले हमारी गाड बड़ा सा लेपड है फिर वो जंगल में चला गया और हम जब वापस जा रहे थे तो अचानक वो हमारे गाड़ी के सामने आ गया और उसने हमें देखा वो एकदम बिंदास हो गया वो एक घंटा हमारे गाड़ी के सामने चलता रहा बरसात का सीजन था इसलिए वो जंगल क पर हमारे सबके दिल में ये कही ना कही आशा है कि जौनी और इंदू इस बड़े से 400 किलिमेटर एरिया में अपना जीवन एकदम शांती से बिता रहे होंगे